movie की कहानी शुरू होती है 1985 में, जहां मेगन नाम की एक लड़की गैम्बल परिवार के घर आई हुई होती है उनके बच्चे को बेबीसिट करने। उस घर के आसपास की हालत, जमीन में पड़ी हुई खिलौने और घर के अंदर मुरझाई हुई फूलों को देखकर ऐसा लग रहा था जैसे मानो उस घर के लोग काफी दिनों से गायब है। लेकिन फिलहाल मेगन ये सारी बातों को इग्नोर करती है और उस घर के मालिक मिस्टर गैम्बल को बुलाने लगती है। लेकिन तभी उसे बेसमेंट से कुछ आवाजें आती है। मेगन जब वहाँ चेक करने जाती है तो उसके होश उड़ जाते हैं। वो देखती है कि घर की मालकिन मिसेस गैम्बल अपने ही बेटे को मार के उसकी मांस खा रही है। इसके बाद मेगन वहां से भागने की कोशिश करती है, पर तभी वहां मिस्टर गैम्बल आ जाते हैं और बेसमेंट का दरवाजा मेगन के मुंह पर बंद कर देते हैं। इसके बाद हमें बस मेगन की दर्दनाक चीखें सुनाई देती है और बेसमेंट के दरवाजे पर एक अजीब से सिंबल के साथ ये सीन यहीं पर खत्म हो जाता है। अब मूवी की कहानी प्रेजेंट डे में चली आती है, जहां हम मूवी के लीड कैरेक्टर बेन को देखते हैं, जो कि 17 साल का एक हाई स्कूल स्टूडेंट होता है। बेन के माता-पिता अलग रहते हैं क्योंकि उनका डिवोर्स होने वाला है। अब गर्मी के छुट्टी में बेन अपने डैड के पास जाने वाला होता है। बस में एक बूढ़ी औरत बेन के प्लास्टर को देख के उसे लिटिल आर्टिस्ट बोलती है। ऐसा वो औरत क्यों कहती है वो हमें फिल्म के लास्ट में पता चलेगा। अब कुछ देर बाद बेन उसके डैड यानी कि लियम के घर पहुंच जाता है। लियम एक छोटे से टाउन में रहते हैं और उसी टाउन के बीच पर एज अ मरीन चीफ काम करते हैं। अब नेक्स्ट डे लियम बेन को उसके साथ काम पे लेके जाते हैं और बेन उधर बीच पर पार्ट टाइम जॉब करना शुरू कर देता है, जहां उसकी मुलाकात मैलोरी नाम की एक लड़की से होती है। मैलोरी उसी बीच पे बच्चों को बोटिंग और स्विमिंग सिखाती है। पहली मुलाकात में ही इन दोनों की अच्छी फ्रेंडशिप हो जाती है और एक दूसरे को काफी पसंद भी करने लगते हैं। बट तभी कुछ देर बाद बेन अपने पिता लियम को एक दूसरी औरत के साथ देख लेता है, जहां उसे पता चल जाता है कि उसके पिता का सारा नाम की किसी औरत के साथ अफेयर चल रहा है। इसके बाद कहानी में लियम के पड़ोस वाले घर को दिखाया जाता है, जहां हस्बैंड टाई अपनी वाइफ एबी और दो बच्चों के साथ समर वैकेशन स्पेंड करने आए हुए होते हैं। इसी दौरान एबी अपने बेटे डिलॉन के साथ जंगल में घूमने जाती है। डिलॉन जब फोटो खींचते हुए एबी से थोड़ा दूर निकल जाता है, तब उसे आगे एक पेड़ पर वही अजीब सा सिंबल दिखाई देता है एंड उसके पास वाले पेड़ से जिसमें बहुत बड़ा होल था, उसके अंदर से डिलॉन को उसकी माँ की आवाज में कोई बुलाने लगती है। जब डिलॉन उस पेड़ के पास नहीं जाता है तो उसकी माँ की आवाज धीरे-धीरे एक चुड़ैल की आवाज में बदल जाती है और वो आवाज डिलॉन को धमकाने लगती है। पर तभी सही टाइम पे एबी उसके पास आ जाती है, लेकिन जब डिलॉन पीछे मुड़ के उस पेड़ की तरफ देखता है तो उसको वैसा होल वाला कोई पेड़ वहाँ पे नहीं दिखता है। इसके बाद एबी और डिलॉन घर लौट आते हैं। एबी का पति टाई देखता है कि कार में एक हिरन का लाश रखा हुआ है।
जब वो एबी से इसके बारे में पूछता है तो एबी कहती है कि घर आते टाइम ये हिरन उनके कार के सामने आ गया था और क्योंकि हिरन का मांस टेस्टी होता है तो इसीलिए वो उसे लेके आई है डिनर में पकाने के लिए। इसके बाद एबी नेट पर वीडियो देख के हिरन को काटने की कोशिश करती है, पर एक कट लगाते ही उसके अंदर से इतनी गंदी स्मेल आने लगती है कि एबी उस हिरन के बॉडी को वहीं पे छोड़कर अंदर घर में चली जाती है। फिर उसी रात वहाँ जब सब अपने घर पर सो रहे होते हैं, तब हम एक अजीब से क्रीचर को उस हिरन के पेट में से निकलते हुए देखते हैं। इसके बाद सीन बेन पर शिफ्ट हो जाती है, जहाँ उसको अपने घर के छत में से किसी के चलने की आवाजें आती है। बेन टॉर्च लेके बाहर चेक करने जाता है और एबी के घर के सामने आ जाता है, जहाँ उसको उस क्रीचर का एक हल्का झलक दिखता है। बट बेन कुछ समझ पाता उसके पहले वहाँ टाई आ जाता है और बेन को वहाँ से भगा देता है। अगले दिन एबी जब अपने घर के बाहर आती है तो वो देखती है कि बगीचे के सारे फूल सूख चुके हैं। नेक्स्ट सीन में हम बेन को एक ग्रोसरी स्टोर पे देखते हैं, जहाँ वो अपने माँ से फोन पर बात कर रहा होता है। फोन पे उसकी माँ कहती है कि मैं अपने बॉयज को बहुत मिस कर रही हूँ। बेन समझ नहीं पाता है कि उसके माँ ने बॉयज क्यों कहा। अब क्योंकि रात को उसके डैड ने डिनर पर अपनी गर्लफ्रेंड सैरा को बुलाया था बेन से मिलवाने के लिए, तो इसी वजह से बेन का मूड पहले से ही ऑफ था, इसीलिए वो अपनी माँ की कही हुई बात को इग्नोर कर देता है और घर ना जाके मेलोरी के साथ पार्टी करने चला जाता है। पार्टी में बेन और मेलोरी साथ में बहुत ज्यादा ड्रिंक करते हैं। मेलोरी जब बेन के हाथ में लगी प्लास्टर पर अपना नाम लिखने जाती है तो उसको जगह ही नहीं मिलता है लिखने के लिए। ऐसा क्यों होता है दोस्तों, ये भी आपको लास्ट में ही पता चलेगा। इधर अगले सीन में एबी का छोटा बेटा सैम रोने लगता है। जब आवाज सुन के एबी उसके पास जाती है तो उसको क्रीब में बच्चे की जगह लकड़ियों का ढेर मिलता है। वो डर के मदद के लिए टाई को बुलाने वाली होती है, लेकिन तभी वो अजीब सा क्रीचर एबी पर हमला कर देता है। अब देर रात नशे के हालत में बेन जब पार्टी से घर लौटता है तो वो एबी को देखता है जो अपने बच्चे को लेके जंगल की तरफ जा रही होती है। बेन उसको आवाज लगाता है बट उसको एबी से कोई रिस्पॉन्स नहीं मिलता। अब तभी वहाँ लियम आ जाता है और डिनर पर ना आने के कारण बेन पर गुस्सा करने लगता है एंड दोनों में इसी बात पे बहस हो जाती है। अब अगले दिन सुबह हम टाई को देखते हैं जो बिल्कुल नॉर्मल बिहेव कर रहा होता है। उसको फिक्र ही नहीं था कि उसका छोटा बेटा गायब है। दूसरी तरफ एबी भी जंगल से घर लौट आई थी। वो काफी अजीब बिहेव कर रही थी, मानो जैसे किसी चुड़ैल के वश में हो। डिलॉन भी अपने मम्मी के अजीब से हरकतों को देखकर काफी डर जाता है। अगले सीन में रात को काम से घर आते टाइम बेन सैरा से लिफ्ट मांग लेता है क्योंकि उसके डैड का काम खत्म नहीं हुआ था और बेन को जल्दी घर जाना था। अब गाड़ी में साथ में आते टाइम सैरा और बेन दोनों अच्छे से बातें करने लगते हैं। उनके बातों से पता चलता है कि सैरा को मिल्क प्रोडक्ट से एलर्जी है।
इसके बाद बेन जब घर पहुंचता है, वो देखता है कि डिलॉन अपने मम्मी के डर से उसके रूम में छिपा बैठा है। डिलॉन के डर को देखते हुए बेन को भी अब एबी पर शक होने लगता है और इसी कारण से जब एबी डिलॉन को लेने उसके घर आती है तो बेन साफ मना कर देता है कि डिलॉन यहाँ पे नहीं है। बट एबी जो कि पूरी तरीके से बदल चुकी थी, वो बेन को धमकी देती है उसके दूसरे हाथ को तोड़ डालने की। अब यही सब चलते वहाँ टाई आ जाता है और डिलॉन अपने पापा का आवाज सुन के बेन के घर से निकल आता है और वो अपने डैड के साथ घर चला जाता है। रात को सोते टाइम वो अपने डैड को एबी के बारे में वार्न करते हुए कहता है कि मम्मी बहुत अजीब बिहेव कर रही है, बट टाई डिलॉन की बातों को इग्नोर कर देता है उसका बचपना समझ के। अब दूसरे दिन बेन को मेलोरी से पता चलता है कि डिलॉन मरीन क्लास के लिए नहीं आया है। क्योंकि बेन को एबी पर ऑलरेडी शक था तो वो जल्दी से भागते हुए डिलॉन के घर आ जाता है, लेकिन वहाँ घर में उसे टाई मिलता है। डिलॉन के बारे में पूछने पर टाई बोलता है कि उसका कोई बेटा नहीं है, जिसको सुनकर बेन हैरान हो जाता है। वो टाई के घर के दरवाजे पर वही अजीब सा सिंबल देखता है जिसको हमने गैम्बल परिवार के बेसमेंट में और डिलॉन ने पेड़ पर देखा था। बेन उस सिंबल की कुछ पिक्चर्स खींच लेता है और घर आकर इंटरनेट पे सर्च करने लगता है, जहां उसे पता चलता है कि ये सिंबल डार्क मदर नाम की एक चुड़ैल उन घरों में बनाती है जो घर उसे पसंद आ जाता है। इस चुड़ैल का जन्म एक शापित पेड़, पत्थर और पेड़ की जड़ों से होता है, पर नमक इनके लिए तेजाब की तरह काम करता है। ये सिर्फ औरतों के शरीर में घुसकर रह पाते हैं और छोटे बच्चों को खा के अपना भूख मिटाते हैं। लेकिन ज्यादा दिन ये चुड़ैल किसी के बॉडी में नहीं रह पाते हैं, क्योंकि उस बॉडी का जब सोल ही मर जाता है तो बॉडी सड़ने लगती है। और यही सब चीज एबी के साथ भी हो रहा था। अब ये सब पता चलने के बाद बेन अपने रूम के खिड़की से एबी के घर पर नजर रखने लगता है। जब वो एबी को बेसमेंट से कुछ निकालते हुए देखता है तो उसको शक होता है और वो ये सब बातें मेलोरी से शेयर करता है। बट मेलोरी को उसके बातों पे कुछ खास यकीन नहीं होता है। लेकिन जाते टाइम मेलोरी टाई के घर पर एक नोट छोड़ देती है जिस पर लिखा था कि हमें पता है तुम्हारे बेसमेंट में क्या है। इसके बाद वो नोट टाई को मिलता है और वो चेक करने बेसमेंट के पास चला जाता है, लेकिन तभी वहाँ एबी आ जाती है और उसके कान में कुछ कह देती है, जिससे टाई अचानक से एक ज़ॉम्बी की तरह बिहेव करने लगता है। अब कहानी में आगे बेन उनके बेसमेंट में पहुंच जाता है चेक करने के लिए, जहां उसे लकड़ियों से बनी हुई एक डेमोनिक पुतला नजर आता है जिसके सर पर हिरन का स्कल लगा हुआ था और इसके साथ उसे एबी और उसके परिवार का फोटो दिखता है, जहां टाई के आंखों को स्क्रैच कर दिया गया था। इसका मतलब फोटो में जिसके आंखों पर स्क्रैच हुआ है, चुड़ैल ने उसके मेमोरी को मिटा दिया है और इसी कारण से टाई को भी अपने बच्चों के बारे में कुछ भी याद नहीं है। इसके बाद बेन की नजर मेलोरी के फैमिली फोटो पर पड़ती है, जिसको देखकर वो समझ जाता है कि उस चुड़ैल का अगला शिकार कोई और नहीं बल्कि मेलोरी की बहन लिली है।
वो मैलरी को फोन करके उसे बताने की कोशिश करता है, बट कोई फायदा नहीं होता, क्योंकि मैलरी साफ बोल देती है कि उसकी कोई बहन नहीं है। इधर एबी वहाँ लिली के पास पहुंच जाती है और उसे लेकर जंगल की तरफ जाने लगती है। सही टाइम पे बेन भी वहाँ पहुंच जाता है और उनका पीछा करते हुए जंगल में आ जाता है। बेन बहुत कोशिश करता है लिली को बचाने के लिए, बट वो चुड़ैल लिली को होल के अंदर खींच लेती है और इधर खींचातानी में बेन का सर पत्थर में जाके लग जाता है और वो वहीं पे बेहोश हो जाता है। बाद में जब उसे होश आता है तब तक बहुत रात हो चुकी होती है और वो पेड़ भी गायब हो चुका होता है। अब घर जाने पर बेन के पापा उसे पूछते हैं कि वो उनके पड़ोसी के बेसमेंट में क्या करने गया था, जिसके जवाब में बेन सब कुछ सच सच बता देता है कि एबी ने अपने बच्चों को मारकर खा लिया है, पर लियम बेन की कोई भी बात पर यकीन नहीं करता है। इसके बाद बेन जब सैरा के साथ किचन में बात कर रहा होता है तब वो देखता है कि सैरा अपने कॉफी में दूध डाल रही होती है, जबकि उसको दूध से एलर्जी था। और बेन ये भी नोटिस करता है कि किचन में रखे फूल भी सूख जा रहे हैं। अब बेन को ये यकीन हो जाता है कि ये असली सैरा नहीं है। बेन नमक से उस पर हमला कर देता है, जिस दौरान चुड़ैल भी अपनी असली रूप में आने लगती है और बेन को मारने जाती है, बट तभी बेन उस पर चाकू चला देता है और इसी टाइम उधर लियम भी आ जाता है और सैरा को मारने से रोक लेता है। सैरा पर हमला करने की वजह से पुलिस बेन को अरेस्ट कर लेती है। अब पुलिस स्टेशन जाने के टाइम बेन नोटिस करता है कि सैरा एक ऑफिसर के कान में कुछ कह रही होती है, जिसे देखकर वो और चिल्लाने लगता है और अपने डैड को बार-बार टाई के बेसमेंट में जाके चेक करने के लिए कहता है, बट अफसोस कोई उसकी बातें नहीं सुनता है। अब इधर पुलिस वाला भी सैरा के वश में होने के कारण वो बेन को किसी सुनसान जगह पे लेके जाता है और पानी में डुबो के मारने की कोशिश करता है, पर तभी वहाँ एक डॉगी आके उस पुलिस वाले को काटने लगता है, जिससे बेन की जान बच जाती है। वो पुलिस वाला भी होश में आने लगता है और कंफ्यूजन में खुद को ही गोली मार देता है। अब इस बीच में लियम बेन की बातों से परेशान होकर टाई के बेसमेंट में चेक करने जाता है, लेकिन वहाँ उसे कुछ भी नहीं मिलता क्योंकि टाई ने सब कुछ हटा दिया होता है। पर बेसमेंट से निकलते टाइम उसे टाई दिखता है गराज की तरफ जाते हुए। लियम उसका पीछा करता है और जैसे ही वो गराज के अंदर जाता है तो उसे बहुत गंदी हालत में एबी की लाश मिलती है और टाई ने भी चुड़ैल के वश में आकर सुसाइड कर लिया होता है। लियम को उधर वो सारी चीजें दिखती हैं जिसके बारे में बेन समझाने की कोशिश कर रहा था। वो डिमोनिक पुतला और उस पर लगे हुए उन फैमिलीज की फोटोग्राफ्स जिनके परिवार को उस चुड़ैल ने अब तक शिकार बनाया था। हैरान करने वाली बात ये थी कि लियम को वहाँ खुद की फैमिली फोटो भी मिलती है, जहाँ उनके तीनों के आंखों पर स्क्रैच किया हुआ था। लियम समझने की कोशिश कर ही रहा होता है कि तभी हिरन का स्कल पहन के सैरा वहाँ आ जाती है और लियम को मारने की कोशिश करती है। खुद को बचाने की कोशिश में वह लियम के हाथों से कैंडल गिर जाता है और उस गराज में आग लग जाता है।
इधर चुड़ैल लियम को मारने वाली होती है कि तभी सही टाइम पे बेन उस पुलिस वाले का पिस्तौल लेके आ जाता है और सारा पे शूट करके अपने डैड को बचा लेता है। अब गराज में आग लगने की वजह से वो सारी स्क्रैच की गई फोटोज जल जाती है, जिसकी वजह से उन लोगों को सब कुछ याद आने लगता है, जैसे मैलोरी को अपनी बहन लिली की और बेन को अपना भाई नेथन के बारे में याद आ जाता है। और इधर एक ट्विस्ट रिवील होता है कि बेन का और एक भाई है। बेन को याद आता है कि बस में वो लेडी ने लिटिल आर्टिस्ट उसे नहीं बल्कि उसके भाई नेथन को कहा था, और इसीलिए पार्टी के दौरान मेलोरी को नाम लिखने की जगह नहीं मिल रही थी, क्योंकि नेथन ने पूरे प्लास्टर में पहले से ही डिजाइन करके रखा था। इवन बेन को उसके मॉम ने कहा था कि आई मिस माई बॉयज, क्योंकि उसके मॉम ने बेन और नेथन दोनों की बात की थी। इवन डिलॉन जब अपने मॉम के डर से बेन के घर आया हुआ था, वो एक्चुअली बेन से मिलने नहीं बल्कि नेथन के पास आया था। पर जब पहली बार वो चुड़ैल एबी के शरीर में बेन के घर आई, तभी उसने बेन के दिमाग से नेथन की सारी मेमोरीज को मिटा दिया और बेन अपने भाई के बारे में बिल्कुल भूल गया। पूरे फिल्म में नेथन शुरू से ही बेन के साथ था, पर क्योंकि हमने ये फिल्म बेन के नजर से देखा है तो इसीलिए हमें पता नहीं चला। अब इसके बाद मैलोरी बेन को कॉल करके अपने बहन के बारे में पूछती है, जहां बेन उसे सब कुछ बता देता है और दोनों मिलकर जंगल में उस पेड़ के पास चले जाते हैं जहां वो चुड़ैल बच्चों को मार के खाती थी। बेन को कहीं ना कहीं यकीन होता है कि नेथन और लिली अभी भी उस होल में जिंदा है। इसके बाद बेन मैलोरी को बाहर छोड़ के खुद उस होल के अंदर चला जाता है, जहां वो पहली बार उस चुड़ैल को अपने असली रूप में देखता है। बेन अपने भाई और लिली को ढूंढ निकालता है और जैसे तैसे करके उस चुड़ैल से लड़ के उन दोनों को होल से बाहर भेज देता है। बट तभी वो चुड़ैल बेन का पैर पकड़ लेती है और उस होल से बाहर आने लगती है। बट उसी टाइम लियम आ जाते हैं और गाड़ी को फुल स्पीड में उस चुड़ैल पर चढ़ा देते हैं और फिर उस पेड़ को जला देते हैं। दोस्तों, अब कहानी कुछ दिन बाद की दिखाई जाती है, जहां सब धीरे-धीरे अपने नॉर्मल लाइफ में वापस आ रहे होते हैं, जहां मेलोरी ने फिर से ड्यूटी ज्वाइन कर लिया था एंड बेन और नेथन भी अब ये टाउन छोड़कर अपने मॉम के पास रहने जा रहे होते हैं। पर जाने से पहले बेन मैलोरी से मिलने जाता है और मैलोरी बेन को एक फूल देके कहती है कि वो उसे भूल ना जाए। अब कार में वापस जाते टाइम बेन नोटिस करता है कि ये फूल प्लास्टिक का है और वो सोचने लगता है कि मैलोरी ने उसे प्लास्टिक का फूल क्यों दिया। मूवी के लास्ट सीन में हम मैलोरी को समुंदर में बच्चों के साथ बोट पर दिखते हैं, जहां उसकी एक वियर्ड सी स्माइल के साथ ये मूवी इधर ही खत्म हो जाती है। दोस्तों, देख के तो ऐसा लगता है कि उस चुड़ैल ने मौका देखकर किसी टाइम पे मैलोरी को कब्जा कर लिया है और इसका मतलब ये है कि उस टाउन में अभी भी वो चुड़ैल जिंदा है। तो दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो पर लाइक एंड comment करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।